हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग मैक्स फाइनेंशियल स्टॉक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। स्टॉक एक ऐसे लेवल पर खड़ा है जहां से आपको एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। अगर स्टॉक यहां से अप साइड में जाएगा तो भी आपको एक बड़ा मूव देखने को मिलेगा और अगर ये स्टॉक डाउन साइड में जाएगा तो भी आपको एक बड़ा मूव देखने को मिलेगा। ये जो स्टॉक है ये एफ एन ओ में है, that means कि आप इसे पोजिशनली बाय भी कर सकते हैं एंड पोजिशनली सेल भी कर सकते हैं। अगर कोई स्टॉक सिर्फ और सिर्फ अगर कैश सेगमेंट में होता है तो आप उसे पोजिशनली बाय तो कर सकते हैं, बट आप उसे कभी भी पोजिशनली सेल नहीं कर सकते हैं, आप उसे इंट्राडे में सेल कर सकते हैं। तो ये बेसिक कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए, जिससे क्या होगा कि जो आपका जो ट्रेडिंग होगा वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो जाएगा। अब बात करते हैं इस स्टॉक की कि हमने इस स्टॉक को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक सिंपल हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करने जा रहा हूँ। मैं Price Action यूज करता हूँ। अगर आप कोई भी इंडिकेटर या ऑसिलेटर यूज करके अच्छा पैसा कमा रहे हैं then आप उसको यूज कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस स्टॉक ने एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। That means कि इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का जो रीजन है वो है कप एंड हैंडल पैटर्न का ब्रेकआउट। एक चीज़ आप यहाँ पर और नोटिस करेंगे और वो है आज का वॉल्यूम, जो कि नॉर्मल डे के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। That means कि इस ब्रेकआउट को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक थाउजेंड रुपीज़ के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो देखिए स्टॉप लॉस हम लोग एक ऐसी जगह पर रखते हैं ना जहां से प्राइस एक रिवर्सल दिखाता है और इसे हम लोग प्रीवियस स्विंग लो भी कहते हैं, जो कि आ रहा है eight eighty five rupees closing basis पर। अगर बात करेंगे टारगेट की तो टारगेट हम लोग एक ऐसी जगह पर रखते हैं जहां से प्राइस ने लास्ट टाइम एक रिवर्सल दिखाया था, जो कि आ रहा है one zero three five first target होगा, सेकंड टारगेट है हमारे पास वन जीरो नाइन फाइव का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास इलेवन हंड्रेड फिफ्टी का। तो I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.